Welcome friends, health Prabha YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं राजस्थान में GNM admission के बारे में। बहुत ही सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर जीएनएम पर एक वीडियो बनाओ, तो इस वीडियो में हम GNM admission 2021 के बारे में चर्चा करने वाले हैं। स्टूडेंट पूरी चर्चा करने वाले हैं जीएनएम के बारे में। सबसे पहले हम जीएनएम के बेसिक बारे जीएनएम के बेसिक जानकारी हम इस वीडियो में गेन करते हैं। देखिए स्टूडेंट, जीएनएम एक नर्सिंग क्षेत्र में आने वाला एक बहुत ही अच्छा कोर्सेज है। इसके अंतर्गत बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है राजस्थान में। इसकी जो राजस्थान में जो आपको सामने है, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य परिवार कल्याण विभाग के द्वारा जीएनएम जो कोर्सेज है वो करवाया जाता है। जीएनएम जो स्टूडेंट है यानी कि नर्सिंग क्षेत्र में अपना कम समय में अपना जो है भविष्य बनाना चाहते हो, उनके लिए जीएनएम कोर्सेज करवाया जाता है स्टूडेंट। तो जीएनएम एक ही बहुत ही अच्छा कोर्सेज है। यह थ्री वर्षीय नर्सिंग कोर्सेज डिप्लोमा है, जिसके अंतर्गत आपको एक नर्सेज का सर्टिफिकेट मिल जाता है स्टूडेंट। तो आप अपने जो है प्राइवेट या गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आप जॉब पा सकते हैं आसानी से स्टूडेंट। तो बहुत ही अच्छा जो है ये कोर्सेज है। तो इसमें आपके कब एडमिशन ले सकते हो, इसमें यदि आपने ट्वेल्थ पास की है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी बायोलॉजी से, तब आप इसमें एडमिशन ले सकते हो। हालांकि इसमें आर्ट वाला भी एडमिशन ले सकता है, लेकिन क्या है कि आर्ट वाला यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकता है स्टूडेंट, क्योंकि गवर्नमेंट में यदि आर्ट वाला लगाता है तो यहाँ पर सबसे पहले प्राथमिकता किसको दी जाती है, यहाँ पर बायोलॉजी वालों को प्राथमिकता दी जाती है, फिर बाकी स्ट्रीम वालों को प्राथमिकता दी जाती है। गवर्नमेंट में भी इसकी फीस बहुत ही कम है, प्रत्येक स्टूडेंट यह कर सका कर सकता है, चाहे वो आर्ट्स का हो, कॉमर्स का हो या फिर बायोलॉजी का हो या फिर मैथमेटिक्स का हो। इसमें न्यूनतम फीस लगती है आपकी केवल फिफ्टी थाउजेंड इसमें आपकी क्या है फीस लगती है। तो यह हेल्थ सेक्टर में जाने के लिए बहुत ही अच्छा कोर्स है नर्सिंग क्षेत्र में, कम समय में आपका इसमें कंप्लीट हो जाता है स्टूडेंट। बात रही इसके बारे में, हम इसकी अगर एज लिमिट की बात करें तो सत्रह ईयर आपकी एज होनी चाहिए स्टूडेंट, तब आप इसका अप्लाई कर सकते हो। फॉर्म के फॉर्म में इसका आप अप्लाई कर सकते हो। अभी आपको पता है जो प्राइवेट को सेस जो आपका सेशन है 2021 उसमें एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। साथ ही आप यदि आप प्राइवेट कॉलेज में यदि आप एडमिशन लेना चाहते हो तो प्लीज़ एडमिशन ले सकते हो स्टूडेंट, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज में पहले सीटें फुल हो जाती है। यदि आप मान लो अभी आप प्राइवेट कॉलेज में यदि आप कम मार्क्स हैं, यदि आप जीएनएम करना चाहते हैं तो अभी आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। इसके पश्चात जीएनएम का गवर्नमेंट का एप्लीकेशन फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हो। साथ ही हम बात करने वाले हैं कि जीएनएम के बारे में, मतलब जीएनएम में काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि GNM जीएनएम का इस बार क्या एग्जामिनेशन होगा या फिर क्या होगा, मेरिट बेस होगा, क्योंकि इस बार आपको पता है सभी स्टूडेंटों को ट्वेल्थ में क्या किया गया है, प्रमोट किया गया है। तो इस बार इसमें क्या है कि हो सकता है कि इसमें या या तो फिर हो सकता है कि इसमें एग्ज़ाम कंडक्ट हो, या फिर हो सकता है कि मतलब इसमें क्या हो आपका ट्वेल्थ के मेरिट बेस पर हो। इसके देखिए अभी तक कोई भी सरकार की तरफ से कोई भी जानकारी अभी क्या निकल कर नहीं आ रही है। हालांकि आपके एएनएम के एप्लीकेशन फॉर्म तो आ चुके हैं, एएनएम और जीएनएम में ज़्यादा गैप नहीं होता, लेकिन एएनएम के एप्लीकेशन फॉर्म आए हुए काफ़ी समय हो चुके हैं, अभी तक जीएनएम के एप्लीकेशन फॉर्म राजस्थान में नहीं आए। तो जीएनएम के एप्लीकेशन फॉर्म है देरी से आने का इसका प्रमुख कारण ये है कि किस प्रकार से स्टूडेंट का एडमिशन करना है इस बार 2021 के सेशन में, इस बारे में चर्चा हो रही चर्चा हो रही हो, सक, हो सकती है स्टूडेंट, क्योंकि इस बार आपको पता है ट्वेल्थ में काफ़ी सारे स्टूडेंटों के बहुत ही अच्छे मार्क्स बने, तो क्या है कि मेरिट बनाने में इस बार क्या है काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो इस बार पहले से क्या है कि प्लानिंग के आधार पर जीएनएम में क्या है एडमिशन होगा स्टूडेंट। तो या तो फिर आपकी या तो फिर एग्ज़ाम कंडक्ट करवाई जा सकती है, या फिर क्या करवाया जा सकता है आपके पहले क्या जैसा पहले होता था उसी प्रकार से आपका मेरिट बेस इसमें क्या है एडमिशन हो सकता है। साथ ही यदि इसकी मतलब कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ हर साल जैसे आपके हर साल अलग अलग कैटेगरी की अलग अलग होती है, एससी की अलग, एसटी की अलग, ओबीसी के अलग और जनरल की अलग। साथ ही इसमें क्या है आरक्षण भी मिला हुआ है, आरक्षण के हिसाब से ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है, चाहे आपके पास कौन सा सर्टिफिकेट है या फिर बीपीएल कार्ड है, तो इस प्रकार इसमें भी आपके क्या है छात्रवृत्ति की योजना है वो प्रदान होती है। यदि आप यदि आपके पास बीपीएल कार्ड है, फिर यदि आप प्राइवेट में भी लेना चाहते हो तो भी आपकी फ़ीस है वो बिल्कुल मुफ्त होगी। वैसे गवर्नमेंट कॉलेज में इसकी फ़ीस है बिल्कुल आपके केवल फॉर्म के लगेंगे, साथ ही आपके केवल तीन सौ रुपये चार्ज इसमें लगते हैं, जबकि फ्री बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है इसकी क्या है फीस होती है स्टूडेंट। जबकि प्राइवेट में लगभग आपके फिफ्टी थाउजेंड से लगभग इसमें फ़ीस लगती है, तथा आप गवर्नमेंट में जीरो फीस मान सकते हो। साथ ही क्या है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट का क्या सर, यानी कि मान लो आपका गवर्नमेंट में सिलेक्शन हो गया जीएनएम कोर्सेज में, तो थ्री ईयर का ये कोर्स है, क्या सर इसमें हॉस्टल भी मिलती है? जी बिल्कुल। यदि किसी स्टूडेंट का सिलेक्शन होता है, दूर होता है, तो इसमें क्या है आप निवेदन कर सकते हो, आपको क्या है एक सेपरेट रूम भी दिया जा सकता है। रूम ने रूम का मतलब जिस जगह आप सेपरेट हो सकते हो एक या दो कैंडिडेट। तो इस प्रकार से इसमें गवर्नमेंट कॉलेज उपलब्ध करवाई जाती है, छात्रावास की बिल्कुल सुविधा इसमें। साथ ही इसमें क्या है कि अस्सी बाई बीस का इसमें कोटा है, यानी कि अस्सी लड़कियों पर इसमें बीस लड़कियों को लिया जाता है। तो क्या है कि अभी इसके एप्लीकेशन फॉर्म में आ सकते हैं, या तो फिर इस सप्ताह नवंबर के सेकंड वीक में, या तो फिर या फिर नवंबर के थर्ड वीक में इसके एप्लीकेशन फॉर्म ज़रूर आएंगे स्टूडेंट, हो सकता है। तो अभी आप रेडी रहिए, इसके लिए डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर रखें। कौन कौन से जातीय प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, ट्वेल्थ की मार्कशीट आपकी ये क्या है आपके पास होने चाहिए स्टूडेंट। इसमें फॉर्म को टेंथ की मार्कशीट, साथ ही ये सर्टिफिकेट आप अप्लाई रखें। साथ ही आपके पास मेडिकल सर्टिफिकेट और वो सर्टिफिकेट आपके पास बीपीएल कार्ड है या फिर ईडब्ल्यूएस कार्ड है, वो आप बनवाकर पहले से ही रेडी रखिए ताकि आपको फिर बाद में दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़े यदि आज वाकई में जीएनएम करना चाहते हो। साथ ही मेरा सजेशन है, यदि आपके कम मार्क्स है, यानी कि लगभग सिक्सटी प्लस मार्क्स हैं, तो आप जीएनएम का अप्लाई कीजिए। यदि इससे कम है तो मतलब अप्लाई ज़रूर कीजिए, लेकिन पहले आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। बहुत ही कम फीस, फिफ्टी थाउजेंड इसमें केवल फीस रहती है। साथ ही यदि यदि मान लो सीटों की संख्या कम भी पड़ जाती है तो फिर भी आपका नंबर आ जाएगा स्टूडेंट। यानी कि इसमें काफ़ी सारे इसमें स्कोप है, बहुत ही सारी यानी कि स्टूडेंट है बहुत अधिक होते हैं इसमें, और सीटें क्या होती है राजस्थान में फिक्स होती है। तो इस प्रकार जो स्टूडेंट पहले एडमिशन लेते हैं उनका सिलेक्शन हो जाता है, फिर बाकी जो बाद में एडमिशन लेते हैं वो यानी कि पीछे रह जाते हैं स्टूडेंट। तो आप सिंपली जाकर एडमिशन ले सकते हो। एप्लीकेशन फॉर्म की बात करें तो एप्लीकेशन फॉर्म है, देखिए अभी इसके काफ़ी दिन हो चुके हैं, यानी कि मतलब आपको बता दें कि एएनएम के एप्लीकेशन फॉर्म आए हुए काफ़ी दिन हो चुके हैं। इसके पश्चात हर साल की बात करें तो एएनएम के पश्चात फर्स्ट एएनएम के एक या दो वीक पश्चात ही जीएनएम के एप्लीकेशन फॉर्म भी आना स्टार्ट हो जाते हैं। लेकिन इस बार काफ़ी दिक्कत को सामना, यानी कि इस बार क्या हो सकता है कि काफ़ी अधिक मेरिट जाने के बावजूद कोई प्लानिंग चल रही हो इस कारण, लेकिन अभी ज़्यादा लेट नहीं होगा। अभी आपका फिर नवंबर आ चुका है, आपका फिर एक जनवरी से सेशन भी स्टार्ट होना है। तो इस प्रकार एप्लीकेशन फॉर्म में आप ज़्यादा देरी नहीं होगी। यदि आप जीएनएम करना चाहते हो तो ये एक बड़ी खुशखबरी आपकी सेकंड या थर्ड वीक में आपके एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखिए, जैसे लेटेस्ट अपडेट आएगी सबसे पहले आपको इसी चैनल पर मिलेगी। साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कीजिए, टेलीग्राम चैनल का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में आपको दिया हुआ है, तो उससे ज्वाइन ज़रूर कीजिए, क्योंकि वहाँ पर पीडीएफ लिंक तथा साथ ही आपको जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा सबसे पहले वहीं पर मिल जाएगा और सबसे पहले यानी कि वीडियो आपको इसी चैनल पर मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखिए स्टूडेंट। तो उम्मीद है जीएनएम के बारे में सभी डाउट क्लियर हो गए होंगे। कोई भी डाउट हो तो कमेंट शीघ्र कीजिए, क्योंकि यहाँ पर तुरंत आपके डाउट का क्लियर किया जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही स्टूडेंट। यदि वीडियो आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए जो स्टूडेंट जीएनएम करना चाहते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऐसे ही अपडेट पाने के लिए स्टूडेंट। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।